Hi friends, welcome to my channel Radhe Krishna crochet. तो देखिए, आज हम ये वाला flower pot बनाएंगे। बहुत ही प्यारा है और बनाना भी बहुत इजी है। आपके पास अगर बची हुई वूल है तो आप इसमें से भी बना सकते हैं, आपकी वूल भी यूज़ हो जाएगी अगर थोड़ी थोड़ी सी आपके पास वूल है तो। और इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है वो भी मैं आपको बता दूं, लेकिन इससे पहले ये वाला देखिए, ये वाला भी हमने फ्लावर और गमले दोनों का वीडियो अपलोड कर दिया है हमारे चैनल पे, आपको दोनों वीडियो मिल जाएगी। गमले की अलग से है और फ्लावर की भी अलग से है। देखिए बहुत ही प्यारा लगता है। आप अपने हिसाब से इसे कहीं पर अपने घर पे डेकोरेट के तौर पे भी रख सकते हो, बहुत ही प्यारा लगता है। इस गमले के अंदर हमने कुछ नहीं डाला है, लेकिन आप चाहे तो कुछ स्टोन वगैरह डाल करके भी इस तरह से अलग अलग साइज़ में फ्लावर इस तरह से सेट करके रख सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और इस इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ यूज़ होती है वो बता दूं। देखिए ये जो गमला है इसका, इसके अंदर हमने नीचे तलवे पे ढक्कन डाला है बनाने के बाद, क्योंकि इसका इस तरह से रखना भी इजी हो जाएगा और एकदम से ये अच्छे से दिखेगा। तो इसके अंदर फिर बाद में हमने जो बची हुई जगह है उसमें कॉटन डाला है, लेकिन पहले हमने इसका ढक्कन डाला है। तो ऐसा नहीं है आपको ढक्कन ही डालना है, कुछ भी प्लास्टिक का आपके पास है अगर पतला तो इसका आप कट कर लीजिए। आइसक्रीम वगैरह का डिब्बा भी आता है इस तरह का, हम बाहर से खाना मंगाते हैं तो इसमें सब्ज़ी वगैरह आते हैं, उसका भी डब्बा होता है, वो एकदम से बहुत हैवी नहीं होता है इसका प्लास्टिक, तो उसे भी हम कट करके इसका राउंड शेप करके भी इसके अंदर डाल सकते हैं। ऐसा नहीं है ढक्कन ही डालना है। तो ये मैंने बोतल का ढक्कन लिया है और इसके लिए हमें स्टिक चाहिए। देखिए इस तरह की स्टिक आती है, आपको बुक स्टोर पे मिल जाएगी। बच्चों के पढ़ाई के पढ़ाई का जो सामान मिलता है स्टेशनरी, उस पर आपको ये स्टिक का पैकेट मिल जाएगा। देखिए तो इतनी बड़ी आती है, तो इसमें से हमने कट करके थोड़ा सा टुकड़ा यूज़ किया है इसमें। आप अगर आपके पास टूथपिक है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसमें छोटा ही चाहिए। अगर वो भी नहीं है तो आप इसका इस तरह का तार आता है, वो हमें ये फूल वगैरह मिलता है, बस मटेरियल से शॉप पे आपको मिल जाएगी ये तार। ये बहुत ही नरम आता है, देखिए जिस तरह से आपको इसे मोड़ना है वैसे मोड़ सकते हैं। तो इसको हमने पत्तियों में यूज़ किया है, ये वाली जो पत्तियाँ बनाई है इसमें, लेकिन आप इस डंडी में भी, फ्लावर की जो डंडी है इसमें भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास स्टिक नहीं है तो। तो ये वाला तार भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा, वायर इसे बोलते हैं। तो आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप शॉप पे अगर दिखा सकते हैं तो। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और इसे लगाने के लिए हमें गन चाहिए, ग्लू गन, या तो अगर आपके पास नहीं है तो इस तरह का कोई ग्लू का ट्यूब आता है वो भी चलेगा। तो जो भी आपके पास है वो चलेगा इसको चिपकाने के लिए। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं और गमले से स्टार्ट करेंगे नीचे से।
तो देखिए हमने फोर प्लाई वूल ली है और हमारा फोर्टीन नंबर का क्रोशिया है टू एम एम। अगर आपके पास नहीं है तो आप तेरह नंबर या तो बारह ग्यारह जो भी है आप ले सकते हैं, लेकिन अगर चौदह नंबर का लेंगे तो थोड़ा सा एकदम से टाइट बनेगा। और अगर आपके पास बड़ा वाला क्रोशिया है तो आप हाथ थोड़ा सा टाइट रखेंगे तो भी ये बहुत ही अच्छा बनेगा। ज़्यादातर तो हम फोर प्लाई वूल से थ्री एम एम क्रोशिया ग्यारह नंबर का ही यूज़ करते हैं। देखिए पहले तो इस तरह से हमने मैजिक रिंग बनानी है। इस तरह से दो उंगली पर धागा रखेंगे, इस तरह से लपेटेंगे और ऐसे करके पीछे जाने देंगे। फिर यहाँ से क्रोशे में ले आएंगे, फिर दोनों उंगली निकाल देंगे और फिर इस धागे को थोड़ा सा खींच लेंगे। और अब हम एक चेन बनाएंगे। चेन बनाने के बाद इसी के अंदर हमें सिंगल क्रोशे बनाने हैं। एक बनाया हमने और इसके अंदर हम मार्कर डाल देंगे। ये जो पहला सिंगल क्रोशा बनाया, अगर आपके पास ऐसी क्लिप नहीं है तो आप यहाँ पर धागा भी डाल सकते हैं, दूसरे कलर का धागा डाल दीजिए, आपको पता चल जाएगा कि हमारा पहला सिंगल क्रोशा कौन सा है। तो देखिए दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँच और ये छः, छः बार हमने सिंगल क्रोशे किए। अब हम इस रिंग को खींच लेंगे, टाइट कर देंगे जो हमने मैजिक रिंग बनाई थी। तो इसे हम इस तरह से खींच करके टाइट कर देंगे ऐसे। और अब हमें राउंड को जॉइंट करना है। तो राउंड हम पहला जो हमारा सिंगल क्रोशा है इसके अंदर करेंगे। देखिए यहाँ पर से निकाल देंगे और ये जो हमारा सिंगल क्रोशा है इसके अंदर हमें सिंगल क्रोशा बना देना है। राउंड को हम स्लिप स्टिच से जॉइंट नहीं करेंगे, सीधा इसके अंदर सिंगल क्रोशा बना देंगे और सेम प्लेस पर दूसरा बना देंगे। तो ये हमने पहली चेन में दो बार बना दिया, ये हमारा पहला था। तो पहले के अंदर फिर से हम मार्कर डाल देंगे क्योंकि हमारा राउंड कहाँ पर पता चले हमें कहाँ पर कंप्लीट होता है। तो फिर से नेक्स्ट वाली चेन में दो बार स्लिप स्टिच से हम राउंड को ज्वाइंट करेंगे और फिर एक चेन बनाएंगे, फिर हम राउंड स्टार्ट करेंगे। तो हमारा राउंड कहाँ पर कंप्लीट होता है उसका हमें वो एक लाइन सा बन जाता है, पता चल जाता है। लेकिन इस तरह से बनाएंगे तो इसमें कहीं पर भी हमारा राउंड कहाँ पर ख़त्म होता है देखिए पता ही नहीं चलेगा कि हमारा राउंड कहाँ पर कंप्लीट होता है, एक जैसा एकदम ही बनता है। तो देखिए हमने एक, दो और तीन चेन में दो दो बना दिया। ये चौथी वाली चेन है।
इसमें भी दो बार, ये पांचवी चेन है, इसमें भी दो बार और ये हमारी आखिरी चेन है। इस धागे को हम साथ ले लेंगे, इसमें भी दो बार। तो छः बार हमने दो दो किया तो ये हमारे बारह हो गए। तो यहाँ पर हमारा राउंड कंप्लीट होता है। देखिए इसको निकाल देंगे और अब यहाँ से हमारा तीसरा राउंड स्टार्ट होता है। तो इसमें हम स्टार्ट में ही पहले ही देखिए दो बना लेंगे। एक ही चेन में हमने दो बनाया तो जो पहला सिंगल क्रोशा था हमारा वहाँ पर हमें मार्कर डाल देना है ताकि हमें पता चले हमारा राउंड यहाँ पर कंप्लीट होता है। स्टार्ट में दो बनाया, अब नेक्स्ट में एक बार बनाएंगे, फिर से नेक्स्ट में दो बार बनाएंगे। एक चेन में एक बार बनाना है और एक चेन में दो बार बनाना है। देखिए ऐसे इस तरह से फिर से एक बार बनाएंगे, फिर से दो बार बनाएंगे। तो तीसरे राउंड में हमारे पास अठारह सिंगल क्रोशे हो जाएंगे। फिर से एक और फिर से दो, फिर से एक, फिर से नेक्स्ट में दो, फिर से नेक्स्ट में एक, फिर से नेक्स्ट में दो और आखिरी में हमारा एक आएगा क्योंकि स्टार्ट में हमने दो बनाए थे। तो ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया। आखिरी में हमारा एक आ गया और अब हमारा राउंड कंप्लीट हो गया। तीन राउंड, ये चौथा राउंड स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर हम पहले ही सिंगल क्रोशे के अंदर ये मार्कर डाल देंगे। पहला सिंगल क्रोशा एक बनाया, दूसरा एक बनाया। अब तीसरी चेन में दो बार बनाएंगे। दो चेन में एक एक किया हमने, देखिए शुरू में एक बनाया, नेक्स्ट में एक बनाया और अब हमने तीसरी चेन में दो बनाया। तो अब हमें इस तरह से करना है, दो चेन में एक एक और तीसरी चेन में दो। तो चौथे राउंड में हमारे पास ट्वेंटी फोर सिंगल क्रोशे हो जाएंगे, चौबीस। तो ऐसे हम राउंड को कंप्लीट कर देंगे। दो चेन में एक एक बनाना है और तीसरी चेन में दो बार, फिर से नेक्स्ट में एक, फिर से एक और अब तीसरी चेन में सेम चेन में दो बार ऐसे, फिर से एक, नेक्स्ट में दो, फिर से तीसरी चेन में दो बार ऐसे, फिर से एक, नेक्स्ट में एक, फिर से नेक्स्ट में दो बार, सेम चेन में दो बार, फिर से एक, नेक्स्ट में एक। अब हमने लास्ट वाले में दो आएंगे क्योंकि शुरू में हमने दो चेन में एक एक बनाया था तो एंड में हमारे दो आएंगे। तो राउंड हमारे चार कंप्लीट हो गए हैं और ट्वेंटी फोर सिंगल क्रोशे है हमारे पास। तो अब हमें क्या करना है, जैसे हमने इस तरह का इतना बनाया है वैसा सेम हमें इस वाले कलर में आपको बना करके रेडी रखना है, क्योंकि ये वाला सेम इतना ही है ट्वेंटी फोर के साथ जैसे हमने सेम ये बनाया। लेकिन इसके बीच में जो राउंड है इसमें हमें मैजिक रिंग जब हम बनाते हैं तब हमें थोड़ा सा लूज़ रखना है। देखिए मैं आपको बता दूं, वैसा आपको रख करके रेडी करना है सेम इसी तरह से ट्वेंटी फोर सिंगल क्रोशे के साथ साथ चार रो, तो इस तरह से हम बनाएंगे। लेकिन हम यहाँ पर देखिए जब पहली रो बनाएंगे तब हम इस तरह से करेंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः बना लिया। जब हम इस लूप को खींचते हैं ऐसे, तब हमें इसको इतनी जगह रहने देनी है, क्योंकि इसके अंदर हमें ये वाला स्टिक जो है वो डालना है। तो इस तरह से हम यहाँ पर जगह रहने देंगे और फिर राउंड को जॉइंट कर देंगे ऐसे। बीच में हमें थोड़ी सी जगह रखनी है क्योंकि हम वहाँ पर स्टिक को डाल सके इसलिए। तो पहले सिंगल क्रोशे की चेन में हमने डाल दिया है, तो यहाँ पर हम दो बार बनाएंगे तो इसके अंदर मार्कर डाल देंगे और सेम तरीके से बना करके हम रेडी कर लेंगे हर एक चेन में दो दो बार, फिर एक में एक, एक में दो, फिर दो में एक एक, तीसरे में दो, इस तरह से चार रो बना करके कंप्लीट कर लीजिए। और इसमें हमें धागा रखना है लास्ट में। तो देखिए इस तरह से हमने बना दिया है। सेम यही वाला सर्कल हम सब यहाँ पर पहुँचे हैं वो ही हमने बनाया है। इसके बाद हम गमला बनाएंगे इसका, लेकिन इसके ऊपर वाला जो हिस्सा है ये वाला है, तो कलर आपको दिखाई नहीं देगा, इसलिए हमने इसमें बना करके दिखाया। वैसा ही आपको सेम बना करके रेडी रखना है। और यहाँ पर पहुँच के चार रो बना करके इसका धागा हमें लंबा रख करके काटना है, क्योंकि इसके साथ जब हम जॉइंट करेंगे देखिए तब हमने इसी धागे से जॉइंट किया है, तो इस धागे को हम लंबा रख करके काट देंगे। तो इस तरह का एक आप रेडी करके रख दीजिए। और अब हम इसके आगे यहाँ से स्टार्ट करेंगे बनाना। तो देखिए यहाँ पर हमारे चार राउंड कंप्लीट हुए थे, यहाँ से हमने मार्कर को निकाला था। तो अब हमें यहाँ पर से एक ही लूप उठाना है, बैक लूप उठा करके हम यहाँ पर करेंगे। देखिए ये पहला सिंगल क्रोशा है हमारा, ऐसे बैक लूप उठाएंगे और ऐसे सिंगल क्रोशा करेंगे। तो पहले सिंगल क्रोशे के अंदर मार्कर डाल देंगे और फिर से इस तरह से हमें ट्वेंटी फोर के ऊपर चौबीस के ऊपर चौबीस हमें इसी तरह से बैक लूप उठा करके बनाते जाने हैं ऐसे। तो पूरी रो कंप्लीट कर लीजिए और गिनते जाइए ताकि कम या ज़्यादा ना हो हमारा। देखिए इस तरह से एक लूप हमारा बाहर के साइड दिखेगा, हम बैक लूप उठाएंगे। तो देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है, ट्वेंटी फोर के ऊपर ट्वेंटी फोर बना दिए हैं। अब हमारा यहाँ पर राउंड कंप्लीट होता है। तो पहला सिंगल क्रोशा हम इसके ऊपर बना देंगे। अब हमें पूरी चेन उठा लेनी है, अब हमें बैक लूप नहीं उठाना है, पूरी चेन उठाएंगे। देखिए पहला सिंगल क्रोशा हमने बना दिया, अब नेक्स्ट के ऊपर दूसरा। अब हमें सेम बनाना है, कुछ कम या ज़्यादा नहीं करना है। देखिए इसी तरह से हर एक चेन में एक एक बार ऐसे।
तो इसी तरह से राउंड को कंप्लीट कर दीजिए ट्वेंटी फोर के साथ। तो यहाँ पर हमारी दूसरी रो है। तो यहाँ पर हमने तलवे पे चार रो बनाई है और इसके बाद हमें ऊपर यहाँ पर सिंगल क्रोशे की दूसरी है, इसके बाद और पांच बनानी है। सेम तरीके से बनानी है, पूरा सिंगल क्रोशा उठा लेना है ऐसे और सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशा ही बनाना है, बढ़ाना घटाना कुछ नहीं है। और ट्वेंटी फोर के साथ हमें सात रो बना लेनी है। यहाँ पर हमारी दूसरी है, पहली और ये दूसरी, इसके बाद हमें पांच रो बनानी है। तो टोटल इसी तरह से सेम तरीके से सात रो कंप्लीट कर दीजिए। तो देखिए हमने सात रो कंप्लीट कर दी यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, सात रो कंप्लीट कर दी। अब हम यहाँ पर हमारा लास्ट वाला सिंगल क्रोशा बाकी है, फिर यहाँ पर हमारा जो सातवीं रो है वो कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन ये जो रो हमने बनाई है बाद में वो आप फ्लावर के कलर की बनाना चाहते हैं, यहाँ पर ये जो हमने जैसा फ्लावर बनाया है वैसे कलर के आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ से धागा चेंज कर दीजिए, या तो आप सेम गमले के कलर से बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं, लेकिन फ्लावर के कलर से बनाएंगे तो और भी प्यारी लगेगी। तो मैं आपको बता दूं किस तरह से यहाँ से धागा चेंज करेंगे। देखिए अगर वही धागा रखना है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो, तो हम यहाँ से ही स्टार्ट कर सकते हैं। फिर से जैसे हम करना है हमें करना है, यहाँ से धागा हम चेंज करेंगे। देखिए ये जो हमारा लास्ट वाला सिंगल क्रोशा है इसे हम करेंगे, लेकिन कंप्लीट नहीं करेंगे। यहाँ से अब हम ये निकाल देंगे, राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। तो अब हमारा लास्ट वाला सिंगल क्रोशा है, इसे हम धागा चेंज कर देंगे। पिंक वाला फ्लावर बनाएंगे हम, तो पिंक कलर से यहाँ की रो बनानी है हमें डबल क्रोशे की। तो यहाँ से धागा हमने स्टार्ट कर दिया ऐसे, और फिर एक दो, दो चेन लेकर के यहाँ से हम पलट देंगे, दोनों धागों को खींच लेंगे और यहाँ से हमें इस तरह से पलट देना है। और इस साइड से हम वैसे जाएंगे बुनाई करते हुए, इस साइड नहीं आना है, पलट करके हमें इस साइड लेना है। अगर सेम धागे से बनानी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वहाँ से ही बना सकते हैं। और इन दोनों धागों को इस तरह से घुमा करके इस साइड से साथ ले लेना है हमें। जहाँ पर हमने दो चेन बनाई इसी जगह पर हम एक बार डबल क्रोशा बनाएंगे। ये जो हमारे पास ट्वेंटी फोर है चेन, आखिरी रो में हमारे पास ट्वेंटी फोर थी, तो हम यहाँ पर चार जगह पर बढ़ा देंगे, एक एक डबल क्रोशा बढ़ाना है हमें। तो देखिए यहाँ पर शुरू में ही हमने बढ़ा दिया, पहले तीन चेन आई, फिर एक डबल क्रोशा सेम प्लेस पर हमने बनाया, फिर नेक्स्ट में एक, फिर दो, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांचवी चेन में हम सेम चेन में दो बार बना देंगे ऐसे। देखिए चार चेन में एक एक किया, पांचवी चेन में दो। यहाँ से इन दोनों धागों को साथ ले लेना है। देखिए पीछे से इस धागे को भी साथ ले लेंगे। तो अब हमें इस तरह से करना है, चार चेन में एक एक और पांचवी चेन में दो। अगर आप सेम कलर से बनाना चाहते हैं तो, तो वही धागे से हमें तीन चेन लेकर के पलट देना है। अगर धागा चेंज करना है तो हमने आपको बता दिया इस तरह से। तीन बनाया और ये चार, चार चेन में एक एक कर दिया। अब पांचवी चेन में सेम चेन में दो बार बनाएंगे, एक और ये दो, इस तरह से। इसे तो राउंड कंप्लीट कर दीजिए। सॉरी, हमें यहाँ पर पूरी चेन नहीं उठानी थी, एक ही लूप उठाना है, बैक लूप उठाना है और हमें डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए यहाँ पर हमने बना दिया, फिर इस तरह से बैक लूप उठाएंगे, फ्रंट लूप हमें रहने देना है ऐसे। बैक लूप उठा करके हमें बनाना है। देखिए ये चेन है सिंगल क्रोशे की, इसकी पूरी चेन नहीं उठाएंगे, एक ही लूप उठाएंगे, अंदर वाला एक लूप हमारा छोड़ देंगे। ऐसे करके धागे को खींच लेंगे ऐसे। नेक्स्ट में देखिए इस तरह से हम बैक लूप उठाएंगे, पूरी चेन नहीं उठानी है हमें। ऐसे पीछे वाले दोनों धागों को हम साथ लेते जाएंगे और इस तरह से जैसे हमने किया था चार चेन में एक एक और पांचवी चेन में दो, वैसे ही बनाना है, लेकिन हमें बैक लूप उठाना है इस तरह से। देखिए एक ही लूप उठाएंगे ऐसे, चार चेन में एक एक हो गया। अब पांचवी चेन में सेम चेन में दो बार ऐसे, इस तरह से। तो देखिए इस तरह से एक लूप हमारा यहाँ पर रह जाएगा। फिर इस लूप में हमें इसको ज्वाइंट करना है। देखिए यहाँ पर हमने जो ज्वाइंट किया है वो इस लूप को लेकर के किया है। तो इस तरह से चार चेन में एक एक और पांचवी चेन में दो और बैक लूप उठा करके बना दीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पर इस राउंड को ज्वाइंट कर देंगे। देखिए इसको हम बाहर के साइड मोड़ देंगे इस तरह से ऐसे। और अब हमने जो यहाँ पर पहला बनाया था डबल क्रोशिया, इसकी चेन में डाल करके हम राउंड को ज्वाइंट कर देंगे। जो पहला डबल क्रोशिया था इसकी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर दिया। और अब धागे को थोड़ा सा लंबा रखेंगे, फिर धागे को नीडल में पिरो करके नॉट लगानी है हमें। तो इस तरह से ये हमारा गमला बन करके रेडी हो गया है। देखिए ऐसे।
और अगर आप सेम कलर से बनाना चाहे तो भी बना सकते हैं। तो अब हम इस धागे को नीडल में पिरो लेंगे। तो देखिए धागा हमने नीडल में पिरो लिया है। अब हम यहाँ पर एक दूसरे के अंदर ऐसे करके नीचे की ओर निकाल देंगे, ऐसे यहाँ पर निकाल देंगे और फिर यहाँ पर फंस गया है थोड़ा सा। और अब हमने अंदर की ओर यहाँ पर धागा इधर उधर घुमा करके फिर नॉट लगा देनी है। इसके अंदर हम थोड़ा सा घुमाते जाएंगे और बीच बीच में छोटी छोटी नोट भी लगाते जाएंगे, ऐसे ऐसे करके नोट लगा देंगे। और ऐसे ही धागा पूरा इसके राउंड शेप में घुमा देंगे ऐसे। तो आप अच्छे से इसको कर दीजिए। तो देखिए ये गमला बन करके रेडी हो गया है। अब हम इसके अंदर ढक्कन डाल देंगे, ऐसे करके अच्छे से डाल देंगे ऐसे। तो ये बहुत ही अच्छे से इसका रह जाएगा देखिए। तो अब हम इसका जो फ्लावर है वो बनाएंगे। इसका ऊपर वाला हिस्सा हमने बना दिया है, जैसे हमने इसका ये वाला बनाया था पार्ट, इसी तरह से ये बना दिया है। अब हमारी पत्ती और इसके फ्लावर बनेंगे। तो पहले हम पत्ती बना लेंगे। तो पत्ती बनाने के लिए हम इसको यूज़ करेंगे, इस तार को। तो ऐसे करके पहले तो हमें इसमें नॉट लगा देनी है और इसके अंदर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात चेन बनाएंगे। सात चेन बनाने के बाद इस तार को हमें इस तरह से अपने हिसाब से दिखे इतना हमें चाहिए तो यहाँ से हम कट कर लेंगे। इस तरह से मोड़ करके हमने इतना रख दिया है, अपने हिसाब से हमें रख लेना है। और वैसे मैं आपको नाप करके भी दिखा दूँ ताकि आपको पता चले। देखिए हमने इस तरह से मोड़ करके नापा है तो तीन इंच है। इस तरह से लंबाई हमारी छः इंच होगी शायद। देखिए आधा हमारा तीन होता है, देखिए दोनों साइड का। तो ये हमने छः इंच लिया है। तो यहाँ पर से अब हम ये हमने सात चेन बनाई थी, तो पहली चेन स्किप करेंगे और दूसरी वाली चेन में डाल करके इस तरह से रखेंगे। फिर इस इसे हम ले लेंगे और यहाँ से हम ऐसे करेंगे, इस तरह से स्लिप स्टिच करेंगे पहले में और फिर नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया करेंगे। इस तार को हमें बीच में ले लेना है ऐसे। नेक्स्ट में हमने सिंगल क्रोशिया किया और फिर से नेक्स्ट में हम हाफ डबल क्रोशिया करेंगे और फिर से डबल क्रोशिया करेंगे और फिर से हाफ डबल क्रोशिया और फिर से एंड वाली चेन में स्लिप स्टिच ऐसे, और फिर यहाँ पर एक और दो चेन ले लेंगे और फिर से इसी के अंदर हमें स्लिप स्टिच बनानी है। जहाँ पर हमने एंड में बनाई थी उसी चेन के अंदर हम वापस से स्लिप स्टिच करेंगे ऐसे ऐसे स्लिप स्टिच कर दिया। अब हम इसको मोड़ देंगे यहाँ से अच्छे से। तो ये साथ में हमारी दूसरी रो में भी लेना है हमें इस साइड। तो यहाँ पर फिर से हम वापस से एक बार हाफ डबल क्रोशिया कर देंगे। जैसे हमने इस साइड बनाया था वैसे ही सेम फिर से हम वापस से बनाएंगे। हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक बार डबल क्रोशिया, फिर से एक बार हाफ डबल क्रोशिया, फिर से एक बार सिंगल क्रोशिया और फिर से स्लिप स्टिच ऐसे। और अब हम इस एक्स्ट्रा धागे को काट देंगे ऐसे। और अब हमारी पत्ती भी कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ पर हमने स्लिप स्टिच भी बना दिया है। और अब हमें इस पत्ती का जो धागा है वो हमें लंबा रखना है, क्योंकि हमें इसी को जो ये हमारा तार है इसी से हमें लपेटना है। तो इस धागे को हम थोड़ा सा लंबा रखेंगे, ऐसे करके फिर काट देंगे लंबा रख करके। और अब हमें इस तरह से इसे कवर कर देना है। देखिए यहाँ से हम इसे अच्छे से बिल्कुल पास में से इस तरह से बल ले ले बल दे देंगे ऐसे, एकदम से पास में से ही हम स्टार्ट करेंगे बल देना ऐसे, इस तरह से ऐसे। और ये थोड़ा सा लंबा है, देखिए पूरा इसका साइज़ कितना हुआ है मैं आपको बता दूं पत्ती के साथ, तो आपको पता चलेगा। ऐसे चार इंच में थोड़ा सा कम है, लेकिन हम इसका तीन इंच ही रखेंगे। यहाँ पर से हम कट कर देंगे, एक्स्ट्रा है वो कट कर देंगे, या तो आप अंदर ले जा करके भी इसको मोड़ सकते हैं। तो यहाँ से हमने कट कर दिया। अब हम इसको इसके ऊपर लपेट देंगे ऐसे, इस तरह से अच्छे से कवर कर दीजिए ऐसे। और फिर जब एंड में हमारा थोड़ा सा रह जाएगा तब हम यहाँ पर ग्लू लगा करके इसे चिपका देंगे यहाँ पर से। देखिए यहाँ पर हमारा इतना सा जब रह जाएगा तब हम यहाँ पर ग्लू लगा करके इसे फिर से वापस से इसके ऊपर ऐसे ही कवर करते जाएंगे। तो ये हमारा आखिरी में जो होगा वो हिस्सा इसके साथ अच्छे से चिपक जाएगा ऐसे। अब हम धागा काट देंगे एक्स्ट्रा वाला। तो इस तरह से हमें दो पत्ती बना करके कंप्लीट करनी है। देखिए थोड़ी देर हम इस तरह से प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ से ग्लू भी हमारा सूख जाएगा और अच्छे से ये कवर हो जाएगा ऐसे। तो इस तरह की दूसरी पत्ती भी बना लेंगे। तो देखिए पत्तियाँ भी हमारी रेडी हो गई है और अब हम जो बनाएंगे वो फ्लावर बनाएंगे। ऊपर वाला जो येलो बनाया है इसमें वो हम पिंक बनाएंगे। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, इस तरह से मैजिक रिंग बना देंगे और ऐसे ही यहाँ से एक चेन बनाएंगे और ये सिंगल क्रोशिया। और पहला सिंगल क्रोशिया बना करके हमें इसके अंदर मार्कर डाल देना है। तो इसके अंदर हमने मार्कर डाल दिया। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, दूसरा, ये तीन, चार, पाँच और ये छः। छः बार हमने सिंगल क्रोशे बना दिए। फ्लावर के अंदर भी हमने कॉटन ही डाला है। छः हमने सिंगल क्रोशे बना दिए। इसे भी हम बहुत टाइट नहीं करेंगे क्योंकि इसके अंदर हमें स्टिक डालनी है, तो पूरा हम खींच करके टाइट नहीं कर देंगे, थोड़ा सा लूज़ रखेंगे और फिर मार्कर निकाल देंगे। और अब हमें दूसरा राउंड स्टार्ट करना है। तो जो पहली हमारा पहला सिंगल क्रोशा था इसकी चेन में डाल करके हमें दो बार सिंगल क्रोशे बनाने हैं, एक और ये दो। सेम प्लेस पर हमने दो बनाया, लेकिन यहाँ पर पहला सिंगल क्रोशा ये है हमारा, तो इसके अंदर मार्कर डाल दिया। हर एक चेन में हमें दो दो बार बनाना है। नेक्स्ट चेन में दो, तीसरी वाली चेन में दो, छः चेन थी हमारी, छः चेन में हम दो दो बार बना देंगे। फिर से चौथी वाली चेन में भी दो बार, पांचवी चेन में दो बार और अब आखिरी वाली चेन में भी दो बार। छः चेन में हमने दो दो बार बना दिया। अब हमारा तीसरा राउंड स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर से मार्कर हम निकाल देंगे और यहाँ पर पहले ही तीसरे राउंड का पहला सिंगल क्रोशा बन गया हमारा और यहाँ पर हम मार्कर डाल देंगे और फिर नेक्स्ट में दो बार बनाएंगे। पहले एक बनाया, नेक्स्ट में दो बनाएंगे, फिर से एक बनाया, फिर से नेक्स्ट में दो बनाएंगे। एक चेन में एक बार और एक चेन में दो बार, इस तरह से करना है हमें। फिर से एक बनाया और नेक्स्ट में दो बार, फिर से एक बनाया और नेक्स्ट में दो बार। ऐसे ही बनाना है हमें, एक चेन में एक बार और एक चेन में दो बार, फिर से नेक्स्ट में दो बार, फिर से एक बार और लास्ट में दो बार। राउंड हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमारा चौथा राउंड स्टार्ट होता है। देखिए तीन रो हमारी कंप्लीट हो गई और अठारह सिंगल क्रोशे है हमारे पास। अब हमारा चौथा राउंड स्टार्ट होता है। तो इसमें हमने तीन डबल क्रो सॉरी तीन सिंगल क्रोशे बढ़ाने हैं। ये हमारा पहला था, तो इसके अंदर डाल करके हम मारकर फिर से डाल देंगे। और चौथी रो हमारी स्टार्ट हो गई है। तो चौथी रो में हमें सिर्फ तीन सिंगल क्रोशे बढ़ाने हैं। अठारह है तो इनमें से इक्कीस कर देंगे। तो शुरू में ही हम पहले तो दो बना लेंगे। तो एक यहाँ पर बढ़ा दिया, फिर यहाँ एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच चेन में एक एक करके छठी वाली चेन में हमने दो बार बना दिया। तो दूसरा यहाँ पर बढ़ा दिया। फिर से हम पाँच चेन में एक एक करेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर से छठी वाली चेन में हम दो बार बना देंगे। तो तीसरा यहाँ पर बढ़ा दिया। फिर से हमारे पाँच एक एक, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो पांच बार हमने फिर से एक एक बना दिया। तो ये हमारी चौथी रो में इक्कीस सिंगल क्रोशे हो गए हैं। और अब हमारा राउंड यहाँ पर कंप्लीट हो गया। देखिए तो यहाँ से फिर हम स्टार्ट करेंगे फिर से बनाना। अब हमें बढ़ाना नहीं है, इक्कीस के ऊपर इक्कीस, ट्वेंटी वन के ऊपर ट्वेंटी वन ही बनाने हैं। तो इस तरह से हम बनाते जाएंगे। दो, तीन, ऐसे ही हर एक के ऊपर एक एक बार बनाएंगे, लेकिन गिन करके बनाएंगे ताकि हमारा कम या ज़्यादा ना हो। और हमारा राउंड कंप्लीट हो जाए तब हम जॉइंट कर देंगे। अब जो हम रो बनाएंगे वो सारी ट्वेंटी वन के साथ ही बनाएंगे। तो इसके बाद हमें देखिए ये हम बना रहे हैं, देखिए एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच हम यहाँ पर बनाते हैं। तो इसके बाद हमें और पाँच रो बनानी है। इसके बाद की हमें और पाँच रो बनानी है। तो टोटल हमारी दस रो हो जाएगी। सेम तरीके से अब हमें ट्वेंटी वन के साथ ही बनाना है, हर एक चेन में एक एक बार। तो देखिए टोटल हमारे दस रो हमने बना दिए। देखिए शुरू में हमने छः बनाए थे, फिर बारह और फिर तीसरी रो में अठारह और चौथी रो में हमने सिर्फ तीन बढ़ाए। तो अठारह में तीन प्लस करेंगे तो इक्कीस हो जाएंगे। और फिर इसके बाद हमने यहाँ पर चौथी रो में इक्कीस करने के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः रो हमने इक्कीस के साथ बना दी। तो टोटल रो हमारी दस हो गई। तो अब ये हमारी रो कंप्लीट हो गई। यहाँ पर हम इस मार्कर को निकाल देंगे और इस धागे को हमें थोड़ा सा लंबा रख करके काटना है, क्योंकि इसी धागे से हम फ्लावर का शेप देंगे ऊपर से। देखिए जिस तरह से दिखता है।
ये वाला जो शेप है वो हम नीडल की मदद से देंगे। तो देखिए ये हमारा बन करके रेडी हो गया है। इसके बाद हमने नीडल में धागा पिरो लिया। अब हम इसके अंदर पहले तो कॉटन डाल देंगे, फिर इसको फ्लावर का शेप देंगे। इसे हम बहुत नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे, बहुत प्रेस करके नहीं डालना है। इसे हमने डाल दिया और अब हम यहाँ पर अच्छे से इसकी रुचे वगैरह डाल देंगे और फिर ऐसे करेंगे। देखिए इस तरह से एकदम से एग्जैक्ट इसके सामने देखिए पास से इस तरह से बीच में से रखेंगे। यहाँ पर हमारा नीडल है तो इसके सामने वाला जो स्टिच आता है इसमें डालेंगे ऐसे इस तरह से सामने वाले स्टिच के अंदर डाल करके ऐसे करेंगे, फिर से और एक बार करेंगे ऐसे, एक बार कर दिया और फिर इस साइड कर देंगे ऐसे। इसमें भी दोनों साइड से देखिए ये वाला जो कॉटन है इसे आपको दिखाई नहीं देगा साफ, लेकिन यहाँ पर जो हमारा बीच में चेन दिखता है यहाँ पर इसमें डालेंगे और बीच में से इसको ले लेंगे जो हमने सिला है वो, और इस साइड भी सीधा डाल देंगे। तो वैसे हम नीडल को सीधा निकाल देंगे ऐसे इस तरह से। फिर से और एक बार यहाँ पर ऐसे कर देंगे। ये जो हमने सिला है उसे भी हम साथ ले लेंगे बीच में से ऐसे। तो ये हो गया एकदम सा फ्लावर। और यहाँ पर बीच में आप मोती डालना चाहे तो भी लगा सकते हैं। यहाँ पर इसी वक्त हमारे पास धागा है तो यहाँ पर लगाना चाहते हैं तो इस तरह से लगा सकते हैं। देखिए मोती है हमारे पास तो यहाँ पर बीच में लगा देंगे। मोती बहुत ही प्यारा लगेगा, आप चाहे तो लगाइए वरना वैसे ही चलेगा ऐसे। आपके पास और कोई मटेरियल्स है तो भी लगा सकते हैं। तो ये हमने अच्छे से लगा दिया है। अब हम धागे को थोड़ा सा इधर उधर घुमा करके फिर नोट लगा करके काट देंगे। देखिए फ्लावर हमारा बन करके रेडी हो गया। और वो जो हमने पहले शुरू में आपको बताया था वो वाला गमला, इसके अंदर अगर आप ये वाला फ्लावर बना करके लगाना चाहते हैं तो भी अच्छा लगेगा। सिर्फ एक इसको पत्ती, एक पत्ती बना दीजिए और स्टिक के साथ अटैच करके फिर इस गमले के लिए भी आप इसे बना सकते हैं। देखिए ये वाला रोज़ फ्लावर और एक दो ये वाला और दो ये वाला, इस तरह से भी कर सकते हैं, दोनों अलग अलग फ्लावर। तो ऐसे करके धागे को घुमा करके फिर धागे को काट दीजिए। तो देखिए अब हमारी सारी चीज़ें रेडी हो गई हैं। तो अब हम यहाँ पर ये जो पहले फ्लावर है इसके अंदर हमें स्टिक डाल देनी है और यहाँ पर हम थोड़ा सा ग्लू लेंगे और ग्लू को लगा करके आप इस तरह से फिर स्टिक को इसके अंदर डाल देंगे ऐसे। ऐसे इस तरह से स्टिक हमने डाल दिया है। और ग्लू है थोड़ा सा सूखने में इसको देर लगेगा, तो ये अच्छे से इसके साथ हो जाएगा अटैच। और यहाँ पर भी थोड़ा सा फिर से ग्लू लेकर के यहाँ पर से हम ग्रीन धागा लपेटेंगे इसके ऊपर, ये जो हमारी स्टिक है इसके ऊपर यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, ऐसे रखेंगे। थोड़ा सा ग्लू को सूखने में देर लगती है, ऐसे करके फिर हम यहाँ पर इसके ऊपर धागे को धीरे से लपेटते जाएंगे ऐसे। ऐसे करेंगे। यहाँ पर ग्लू है तो थोड़ा सा हमें सूखने देना है इसे अच्छे से, ऐसे। यहाँ पर बीच में कहीं पर छूट ना जाए वैसे हम करते जाएंगे। और अब हमें यहाँ पर पत्ती ले लेनी है साथ में। देखिए पत्ती को हमने ऐसे थोड़ा सा मोड़ देना है और फिर यहाँ से हम पत्ती को साथ ले लेंगे ऐसे एकदम से टाइटली इसको ऐसे। और अब हम दूसरी ले लेंगे, थोड़ा सा इस तरह से मोड़ देंगे। और अब हम इसे भी इसके साथ ले लेंगे। जो धागा हमें लपेटना है इसके साथ ही हम ले लेंगे ऐसे। और एकदम टाइट ही हमें इसके साथ इसे ले लेना है नीचे तक ऐसे। कहीं पर भी हमारा स्टिक दिखना नहीं चाहिए, ऐसे अच्छे से हम कर देंगे पूरे नीचे तक। ऐसे।
और फिर जब हमारा कंप्लीट होने को आए तब हम यहाँ पर थोड़ा सा ग्लू लगा करके इसे चिपका देंगे, इसका एंड जो है वो। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा ग्लू लगा देंगे ऐसे, और फिर इसके ऊपर धागे को लपेट देंगे ताकि धागा जो हमारा एंड वाला है वो इसके साथ अच्छे से चिपक जाए। देखिए यहाँ पर हमारा ग्लू है साइड, तो ये धागा हमारा इसके साथ अच्छे से रह जाएगा। और अब हम इसे काट देंगे और थोड़ी देर इसे सूखने देंगे ताकि ये हमारा धागा इसके साथ अच्छे से सूख जाए और चिपक जाए ऐसे। तो देखिए ये हमने सूखने के लिए रख दिया है। तो अब हम इसके अंदर भी थोड़ा सा कॉटन डाल देंगे ऐसे। और अब हमें ये वाली जो हमने बनाई थी इसके नीचे एक्स्ट्रा धागा है वो काट देंगे। तो ये हमारा इसके ऊपर जाएगा और यहाँ से हम इसे स्टिच करना स्टार्ट करेंगे ऐसे। यहाँ से हम इससे स्टिच करेंगे ऐसे ऐसे करके हम यहाँ से एक चेन लेते जाएंगे। और ये वाला जो हमने लूप छोड़ा था, एक हमने यहाँ पर से बैक लूप बनाया था तो फ्रंट लूप हमारा यहाँ पर रह गया था, तो इसे हमें इस तरह से लेके जाना है ऐसे, इस तरह से। हर एक में से एक एक लूप लेना है और ऊपर से एक चेन लेनी है और ऐसे करके हमें सिलते जाना है ऐसे। और अब हम पहले तो इसके अंदर ये जो हमने फ्लावर रेडी किया है वो डाल देंगे। पहले हम आधा सिल देंगे इसे, पूरा कंप्लीट नहीं सिलना है हमें, आधा सिलेंगे और फिर इसके बाद फ्लावर को डाल देंगे और इसके बाद हम पूरा सिलेंगे ऐसे। दोनों साइड से हमें लूप उठाते जाना है ऐसे, इस तरह से। और अब हम यहाँ पर यहाँ पर तो देखिए आधा हमने सील दिया है। अब इसके बाद हम इसके अंदर इसे डाल देंगे ऐसे। इसे थोड़ा सा प्रेस करके डालना पड़ेगा। हॉल हमने इसीलिए पहले शुरू में थोड़ा सा बड़ा रखा था, इस इस तरह से इसके अंदर चला जाए इसलिए। और ये जो तार था वो हम इस तरह से इसके साथ लपेट देंगे ऐसे।
और हमें जितना भी रखना है उतना हम बाहर के साइड रखेंगे और जितना हमारा एक्स्ट्रा है उसे हम अंदर की ओर जाने देंगे ऐसे, और अंदर जा सकता है उतना हम डाल देंगे। देखिए यहाँ तक हमारा अंदर की ओर चला गया है। और यहाँ पर हम थोड़ा सा ग्लू लगा देंगे ताकि ये अच्छे से इसके साथ चिपक जाए और ये इसके साथ डाल देंगे। और ये कॉटन के साथ भी अच्छे से चिपक जाएगा और ये ऊपर वाला हिस्सा है इसके साथ भी अच्छे से ये अटैच हो जाएगा। तो देखिए अब हमें जैसे पहले सिलते थे दोनों साइड से एक एक स्टिच लेते जाएंगे और अंदर वाला ये वाला स्टिच लेंगे ऐसे ऐसे हम पूरा सिल देंगे। एक एक स्टिच दोनों साइड से हमें लेते जाना है ऐसे। तो ऐसा कंप्लीट कर दीजिए पूरा राउंड। तो देखिए इसे हमने पूरा सिल दिया है और फिर यहाँ पर इधर उधर धागा घुमा करके नॉट लगा दी है। तो देखिए बहुत ही प्यारा लगता है और बन करके रेडी हो गया है। देखिए आप जितना भी रखना चाहते हैं इसका लंबाई स्टिक इतना रख सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बाजू में बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.